रिजर्व बैंक ग्रेड बी भर्ती ऑफिशियल नोटिफिकेशन शॉर्ट नोटिफिकेशन को जारी किया गया है दोस्तों। vacancy अपने आप काफ़ी अच्छी vacancy निकल के आई है rbi में ऑफिसर ग्रेड बी की vacancy दोस्तों। एज फीस क्या रहेगा, सैलरी पैंतीस हज़ार प्लस आपको मिलेगा। rbi ऑफिसर ग्रेड vacancy में अप्लाई करने का क्या प्रोसेस है, नोटिफिकेशंस को निकाला जा चुका है, आवेदन कब से स्टार्ट किए जाएंगे, तो सारी इन्फॉर्मेशन ए टू जेड आपको यहाँ पे मिलने वाली दोस्तों। vacancy बहुत ही इंपॉर्टेंट है, वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है दोस्तों। vacancy अगर आप RBI reserve bank of India में vacancy के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, जॉब पाना चाहते हैं, तो वीडियो को लास्ट तक एक बार जरूर देखें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को subscribe करके ऑल पे प्रेस जरूर कर लें दोस्तों। चलिए करते हैं वीडियो को स्टार्ट दोस्तों। दोस्तों देख सकते हैं RBI officer grade B recruitment 2023 में आवेदन करने वाले जो भी कैंडिडेट हैं आवेदन कर सकते हैं। नई भर्ती का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है, तो जानेंगे कौन-कौन से कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं, आवेदन की प्रोसेस क्या रहेगा, एलिजिबिलिटी क्या रहेगी, एज सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहेगा, एग्जाम पैटर्न क्या रहेगा, कितना फीस लगेगा या नहीं लगेगा, तो सारी इन्फॉर्मेशन आपको ए टू जेड मिलने वाली है दोस्तों। बस वीडियो में बने रहिएगा एंड तक। तो सबसे पहले क्या देखेंगे, यहाँ पे RBI officer grade B vacancy के लिए आप आवेदन करने जा रहे हैं, तो आवेदन करने के लिए पदों की vacancy जो है दो सौ इक्यानवे पदों के लिए यहाँ पे भर्ती का नोटिफिकेशन को जारी किया गया है। ठीक है, तो सरकारी में नौकरी की तलाश कर रहे हैं जो भी कैंडिडेट आए या rbi में आप आवेदन करने जा रहे हैं और इसमें जॉब लेना चाहते हैं, तो ये आपके लिए एक अच्छी नहीं बल्कि बहुत ही अच्छी खबर है दोस्तों। इस भर्ती में योग्यता रखने वाले इच्छुक और योग्य उम्मीदवार जो भी हैं अपना तिथि से पहले आप आवेदन कर सकते हैं। ठीक है, ऑनलाइन आवेदन फॉर्म सबमिट कर सकते हैं। RBI officer grade B Recuritment 2023 में ऑनलाइन आवेदन करने की जो तिथि है वो 9 मई 2023 से शुरू होंगे आवेदन। तो ये तिथि आपको याद रखनी है, 9 मई से इसमें आवेदन जो है शुरू होंगे 2023 तक। ठीक है दोस्तों, और आवेदन करने की जो अंतिम तिथि है वो 9 जून यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, RBI officer grade B vacancy है, इसमें आवेदन करने के लिए जो भी कैंडिडेट एलिजिबल हैं, जैसे कि अगर योग्यता की बात करेंगे तो यहाँ पे आपका ग्रेजुएशन कंप्लीट होना ज़रूरी है। ठीक है, एज क्या रहेगा, शैक्षणिक योग्यता मैंने बता दी है, आपका ग्रेजुएशन कंप्लीट होना ज़रूरी है, अनिवार्य है, तभी इस vacancy में आप अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, आवेदन शुल्क आपको ऑनलाइन पे करना पड़ेगा, कितना लगेगा तो चलिए फ्रेंड्स जानते हैं। देख सकते हैं आयु सीमा, आवेदन शुल्क, शैक्षणिक योग्यता भी देखेंगे, आदमी अंतिम तिथि यहाँ पे 9 जून रखी गई है दोस्तों। तो चलिए फ्रेंड्स देख सकते हैं vacancy डिटेल बाय देख, यहाँ पे डिटेल को देखेंगे। First vacancy officer in grade B vacancy है, जो जनरल पे आपको यहाँ पे पोस्ट नेम है। ठीक है, vacancy यहाँ पे 222 आपको देखने को मिलेंगी ऑफिसर्स इन ग्रेड बी की vacancy के लिए जनरल यहाँ पे। ठीक है, सेकेंड ऑप्शन में देखेंगे ऑफिसर इन ग्रेड बी की vacancy है, जिसमें डी पी आर पे की vacancy है, जिसमें अड़तीस पोस्टें आपको देखने को मिलेंगी। बात करेंगे अब vacancy थ्री की, यहाँ पे ऑफिसर इन ग्रेड बी की vacancy है, जिसमें D S I M P की vacancy है, जिसमें थर्टी वन यानी कि इकतीस पद हैं। तो टोटल यहाँ पे दो सौ इक्यानवे पोस्टों के लिए आप जो है आवेदन कर सकते हैं। जिस प्रकार से आपका क्वालिफिकेशन है, ग्रेजुएशन यहाँ पे कंपलसरी होना चाहिए, तो आप तभी आप जो है आवेदन कर सकते हैं। दोस्तों बात करेंगे एप्लीकेशन फ़ीस की, कितना यहाँ पे फ़ीस मांगा जाएगा कौन से कैंडिडेट के लिए। तो भारतीय रिजर्व बैंक ऑफिसर ग्रेड बी की vacancy में आप आवेदन करने जा रहे हैं तो जो भी कैंडिडेट हैं, सामान्य हैं, ओबीसी हैं, ईडब्ल्यूएस के श्रेणी हैं, उनका जो आवेदन शुल्क यहाँ पे लगने वाला है दोस्तों वो आठ सौ पचास रुपये आपको पे करना पड़ेगा ऑनलाइन को फॉर्म को फिलअप करते समय ऑनलाइन, ठीक है। आठ सौ पचास रुपये सामान्य, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस के अंदर। इसी भर्ती में शामिल होने वाले एससी, एसटी, पीडब्ल्यू श्रेणी के जो भी उम्मीदवार हैं, कैंडिडेट हैं, उनका आवेदन शुल्क अगर भुगतान करना तो उनको सौ रुपये में आवेदन जो है आप अपना फिलअप कर सकते हैं। तो rbi में शामिल हुए कैंडिडेट के लिए किसी भी प्रकार का आवेदन शुल्क जो है नहीं लिया जाएगा दोस्तों। अगर आपकी फैमिली से कोई rbi में जॉब कर रहा है, अगर आप उस फैमिली से बिलोंग करते हैं, आप इसमें आवेदन करना चाहते हैं तो आपका आवेदन शुल्क बिल्कुल नहीं लिया जाएगा, तो माफ़ किया जाएगा, ठीक है। कोई भी आवेदन शुल्क आपको नहीं लिया जाएगा। तो ये बेनिफिट है आपका rbi ऑफिसर्स या rbi में vacancy में आप जो भी नौकरी करने हैं उस फैमिली के मेंबर्स के लिए, ठीक है। फ्रेंड्स एज एज की बात कर लेंगे, इतना यहाँ पे एज लगने वाला है। तो RBI officer grade B vacancy में अप्लाई करने वाले, आवेदन करने वाले जो भी कैंडिडेट हैं उनका कम से कम 21 वर्ष एज होना चाहिए और अधिकतम की बात करेंगे तो यहाँ पे 30 वर्ष होना चाहिए, ठीक है। भारतीय रिजर्व बैंक भर्ती दो हज़ार तीस में आवेदन करने वाले आरक्षित श्रेणी के आवेदकों सरकारी नियम अनुसार अधिकतम या आयु सीमा में छूट भी प्रदान की जाएगी। तो सभी कैंडिडेट आप जानते हैं, आप प्रिपरेशंस करते हैं तो आपको पता होना चाहिए ओबीसी कैंडिडेट या ईडब्ल्यूएस जनरल कैटेगरी के लिए यहाँ पे तीन साल आपको एज में छूट मिलता है और अगर आप एससी या प्लस एससी एसटी से हैं तो पाँच साल छूट मिलता है। एक सर्विसमैन है, पीडब्ल्यू है तो उनको भी अलग से यहाँ पे छूट मिलता है, जो भी जो है गवर्नमेंट के रूल रेगुलेशंस के अनुसार या नियमों के अनुसार मिलता है, ठीक है। तो ये चीज़ आपको क्लियर हो गया होगा दोस्तों। बात करेंगे क्वालिफिकेशंस की। RBI officers grade B vacancy के लिए आप अप्लाई करने जा रहे हो तो आपको क्वालिफिकेशंस का भी नॉलेज होना चाहिए, तभी आप अप्लाई कर सकते हैं। तो rbi ऑफिसर्स की vacancy में ग्रेड बी के अंदर आपका ग्रेजुएट या पोस्ट ग्रेजुएट यहाँ पे होना चाहिए, ठीक है। ग्रेजुएट होना चाहिए तो ग्रेजुएट के अनुसार आप पोस्ट में अप्लाई कर सकते हैं। पोस्ट ग्रेजुएट हैं, पास कर रखा है आपने तो पोस्ट ग्रेजुएट के अनुसार पोस्ट में अप्लाई कर सकते हैं। बाकी वो यहाँ पे देख सकते हैं, पोस्ट वाइज योग्यता देख सकते हैं, ठीक है।
तो यहाँ पे देख सकते हैं officer in grade B vacancy में अप्लाई करने जा रहे हैं जनरल की वैकेंसी में, तो अपन कम से कम साठ परसेंट आपका होना चाहिए हाई स्कूल और इंटर में, और bachelor degree from state for centre किसी भी यूनिवर्सिटी से आपका पचास percent for S C S T P W के होना चाहिए, ठीक है। तो आपका साठ परसेंट हाई स्कूल या इंटर में होना चाहिए। आपका बैचलर डिग्री आपने कंप्लीट कर रखा है तो उसमें आपका पचास परसेंट होना चाहिए एस सी एस टी वालों के लिए, ठीक है। तो ये चीज़ क्लियर हो गया होगा दोस्तों ऑफिसर इन ग्रेड बी की वैकेंसी में जनरल पोस्ट के लिए। अब बात करेंगे ऑफिसर इन ग्रेड बी की डीपीआर की पोस्ट के लिए आपको अप्लाई करना। तो आपके यहाँ पे देख सकते हैं मास्टर डिग्री यहाँ पे होना चाहिए इकोनॉमिक्स यानी कि अर्थशास्त्र या फाइनेंस या मैथमेटिकल इकोनॉमिक्स में, ठीक है। तो इस प्रकार से आपका पचपन परसेंट कम से कम होना चाहिए और एस सी एस टी के लिए यहाँ पे पचास परसेंट मांगा गया है दोस्तों। ये चीज़ आपको क्लियर हो गया होगा ऑफिसर इन ग्रेड बी की वैकेंसी में डीपीआर के लिए, ठीक है। अब बात करेंगे थर्ड पोस्ट के लिए कितना यहाँ पे क्वालिफिकेशन होना चाहिए। Officers in grade B D S I M के लिए अगर अप्लाई करना चाहते हो तो कम से कम आपका यहाँ पे देख सकते हैं मास्टर डिग्री मैथमेटिक्स में होना चाहिए, यानी कि गणित, इकोनॉमिक्स और साथ मैथमेटिकली स्टेटिस्टिक्स में होना चाहिए, इकोनॉमिक्स इन चीज़ों में आपका आईआईटी जो भी है पचपन परसेंट कम से कम होना चाहिए मास्टर डिग्री में। और इसी प्रकार से आप एस सी एस टी से हैं तो पाँच परसेंट आपका कम हो जाएगा, पचास परसेंट होना चाहिए इस प्रकार से थर्ड वैकेंसी में अप्लाई करने के लिए D S I am vacancy के लिए, ठीक है। तो ये चीज़ आपको क्लियर हो गया दोस्तों, क्वालिफिकेशंस में कौन सी पोस्ट के लिए कितना क्वालिफिकेशंस है और कौन सी परसेंटेज आपके पास होना चाहिए, कौन से सब्जेक्ट में आपका ग्रेजुएट होना कंप्लीट हुआ होगा, ठीक है दोस्तों। बात करेंगे प्रोसेस, सिलेक्शन प्रोसेस की। भारतीय reserve bank officer grade B भर्ती 2023 में उम्मीदवारों का चयन जो होगा, सबसे पहले मुख्य रूप से क्या होगा, आपका प्रारंभिक परीक्षा होगा जो लिखित परीक्षा कह सकते हैं। उसके बाद में आपका सेकंड परीक्षा होगा जो मुख्य परीक्षा ली जाएगी, ठीक है। उसके बाद में आपका इंटरव्यू होगा, इंटरव्यू होने के बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, मेडिकल एग्जामिनेशंस और बाद में आपका क्या हो जाएगा, सिलेक्शंस हो जाएगा कैंडिडेट दोस्तों। तो इस प्रकार से दोस्तों आपका तीन लगभग चार चरणों में ये प्रिपरेशंस होगा और मुख्य परीक्षा होगा यानी कि मेन एग्जाम होगा, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशंस और मेडिकल होगा। इस प्रकार से आपका क्वालिफिकेशंस कंप्लीट होने के बाद आपका सिलेक्शंस हो जाएगा दोस्तों, ठीक है। तो फ्रेंड्स अब बात करते हैं मेन पॉइंट की कि आपको अप्लाई कैसे करना है। अप्लाई करने के लिए वीडियो के सारे लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन मिल जाएंगे, चाहे वो ऑनलाइन ऑफिशियल साइट का हो, चाहे नोटिफिकेशंस का हो, चाहे अप्लाई करने का हो। कोई अगर डाउट रह जाता है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करें दोस्तों। उम्मीद करूंगा आपकी प्रॉब्लम को सॉल्व करने की, और कोई डाउट अगर आपको प्रॉब्लम्स आता है अप्लाई करने के लिए तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करेंगे। अगर फ्रेंड्स वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेयर कर सकते हैं। चैनल पे अगर आप पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके और पे प्रेस कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं, तब तक के लिए बाय, thank you.